दोस्तों, अगर आप सभी के आधार कार्ड में DOB limit cross लगा हुआ है तो आप सभी किस प्रकार से आधार DOB limit cross को सही करेंगे, आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। अगर आप एक CSC VLE हैं, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं और आपके सेंटर पर एक ग्राहक आते हैं और उनके आधार में अगर DOB limit cross है, या फिर अगर आप एक इंडिविजुअल व्यक्ति हैं, आपके पास कोई भी CSC ID नहीं है, आप खुद से घर बैठे अपने आधार कार्ड में लिमिट क्रॉस को सही करना चाहते हैं तो अब आप सभी बिल्कुल फ्री में कर पाएंगे। इसके लिए कोई चार्जेस आपको देने नहीं पड़ेंगे। किस प्रकार से आप सभी आधार में DOB limit cross को सही करेंगे, आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप सभी अपने आधार कार्ड में लिमिट क्रॉस को सही करना चाहते हैं तो वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना, कोई भी स्टेप को आपको स्किप नहीं करना है। अगर आप छोटी सी भी मिस्टेक करेंगे तो आपके आधार में DOB limit cross सही नहीं हो पाएगी, तो इसका आपको विशेष ध्यान रखना है। सबसे पहले आप सभी को हमारे वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस साइट का लिंक मिल जाएगा, आप लोग उस लिंक पर क्लिक करेंगे। लिंक को क्लिक करने के बाद आप सभी के सामने इस प्रकार से यह पोर्टल ओपन हो जाएगा। अब यहाँ बताया गया है आधार कार्ड में जन्म तिथि लिमिट क्रॉस होने के बाद कैसे अपडेट करें, how to update Aadhaar card date of birth limit cross quickly. अब यहाँ पर हम सबसे पहले नीचे आते हैं और इसके बारे में बताया गया है कि आधार कार्ड में जन्म तिथि लिमिट क्रॉस होने पर कैसे सुधारें। UIDAI के अनुसार कोई आधार कार्ड धारक जीवन भर में केवल दो बार ही अपना नाम बदलवा सकता है और आधार कार्ड में सिर्फ एक बार ही अपनी जन्मतिथि को बदलवा सकता है। यदि आपके आधार कार्ड में जन्मतिथि और लिंग विवरण को अपडेट करने की लिमिट क्रॉस दिखा रहा है तो आप अपने Aadhaar card limit cross problem को बहुत ही आसानी से अपडेट करा सकते हैं, जिसकी पूरी जानकारी आपको इसी पोस्ट में मिलेगी। DOB limit cross को सही करने के लिए यहाँ पर आपको सोल्यूशन भी बताए गए हैं। Aadhaar card limit cross problem का सोल्यूशन कैसे करें। Aadhaar card DOB limit cross problem solution के लिए सबसे पहले आपको Aadhaar limit cross self declaration form को डाउनलोड करना होगा। यहाँ पर आपको ये फॉर्म का लिंक भी मिल जाता है। ये फॉर्म कुछ इस प्रकार से होता है, तो आप यहाँ पर क्लिक वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इतना क्लिक करने के बाद आपके स्क्रीन पर आपका जो सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म है आधार DOB limit cross का, वह आपके सामने डाउनलोड होके ओपन हो जाएगा। अब इसे सबसे पहले आपको फुलफिल कर लेना है। तो यहाँ पर आपको अपना नाम डाल देना है, अपने फादर का नाम आप यहाँ डालेंगे, आपका जो भी आधार में एड्रेस है उस एड्रेस को आप यहाँ डालेंगे और फिर बताया गया यहाँ पे आधार संख्या, आपको यहाँ पे अपना आधार कार्ड संख्या डाल देनी है।
इसके बाद यहाँ पर बताया गया है कि यह प्रार्थी की सही जन्मतिथि यानी कि जो आपको अपने आधार में जन्मतिथि को अपडेट करवानी है वो आपको यहाँ पे फर्स्ट कॉलम में अपनी जन्मतिथि डाल देनी है। और इसके सामने बताया गया जबकि प्रार्थी के आधार संख्या यानी कि आपको अपना आधार नंबर डालना है। फिर बताया यहाँ बताया गया कि गलत जन्मतिथि यानी कि जो आपके आधार में वर्तमान में गलत जन्मतिथि है वो आपको यहाँ पर टाइप कर देनी है। इसके बाद यहाँ पर तीसरे स्टेप में बताया गया है कि प्रार्थी अपने आधार में पूर्व में किए गए अपडेट के बावजूद दर्ज जन्मतिथि वो आप यहाँ डालेंगे। और इसके साथ यहाँ बताया गया स्थान पर सही जन्मतिथि आपको यहाँ डालना है, यानी कि तीसरे नंबर कॉलम में आपको फर्स्ट में जो पुरानी यानी आपका जो गलत जन्मतिथि है वो डालना है और जो आपको अपने आधार में जन्मतिथि को सही करवाना है वो आप यहाँ पर सेकंड कॉलम में डालेंगे। इसके बाद बताया गया है जिसके लिए प्रार्थी जिसके लिए प्रार्थी यहाँ पर दस्तावेज प्रस्तुत कर रहा है। इसके बाद फिर आप सभी नीचे आएंगे। अब यहाँ पर आपको इस प्रकार से कॉलम देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं फर्स्ट में कॉलम में बताया गया है प्रस्तुत जन्मतिथि अपडेशन अनुरोध प्रथम बार। अगर आपका फर्स्ट टाइम लिमिट क्रॉस हुआ है तो आप इस इसके सामने टिक लगाएंगे और अगर आपका जन्मतिथि अपडेशन अनुरोध दूसरी बार है तो आपको दूसरे वाले नंबर पर टिक करना है, बाकी कॉलम को का निशान लगा देना है। इसके बाद फिर नीचे आएंगे। अब यहाँ पर आप सभी को देखने को मिलेगा तो यहाँ पर आपको दिनांक डालना है, डेट जिस तारीख को आप अप्लाई करना चाह रहे हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको उस व्यक्ति का नाम डालना है और अगर उसकी उम्र 18 साल से ऊपर है तो अपना सिग्नेचर खुद करेंगे और अगर 18 साल से कम उम्र है तो उसके माता या पिता का सिग्नेचर यहाँ पर होगा। अब इसको आपको प्रिंट कर लेना है। प्रिंट कर लेने के बाद इसकी एक फ़ोटो को आपको अपने पास सहेज करके रख लेनी है, सेव कर लेना है। सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म फिल कर लेने के बाद अब आपके पास आपका ओरिजिनल बर्थ सर्टिफिकेट होना चाहिए। आपका जो ओरिजिनल बर्थ सर्टिफिकेट है वो आपकी ब्लॉक स्तर पे या नगर निगम में आसानी से बन जाता है, तो आप वहां से बनवा लेंगे, इसका आपको विशेष ध्यान रखना है। अब इसके बाद आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि आपका जो सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म है और आपका जो बर्थ सर्टिफिकेट है ये आपका हो गया, और तीसरा आपका रहेगा ई aadhar card, यानी कि जो आपका aadhar card का पीडीएफ भी आपको प्रिंट निकाल लेना है। इसके बाद अब आपको करना क्या है कि आपको अपने नज़दीकी किसी भी आधार सेवा केंद्र पर जाना है और वहां जाने के बाद आपको अपने बर्थ सर्टिफिकेट के द्वारा अपने आधार में जो आपको date of birth करवाना है वो आप करवा लेंगे और वहां से आपको एक एनरोलमेंट स्लिप निकलवा लेनी है। एनरोलमेंट स्लिप निकलवा लेने के बाद आपको उस ऑपरेटर को बोलना है कि एक ही पीडीएफ के अंदर birth certificate, self declaration form और आपका जो एनरोलमेंट स्लिप है वो और aadhar card एक ही पीडीएफ में अटैच करेगा और उसको 300 केबी का साइज बनाकर उसको डॉक्यूमेंट को अपलोड कर देना है। डॉक्यूमेंट वह अपलोड कर देगा। अपलोड कर देने के बाद फिर आपको उस डॉक्यूमेंट को ले लेना है और लेकर फिर आप सभी अपने घर पर चले आएंगे। अब इसके बाद आपको क्या करना है आइए जानते हैं। अब आपको अपना एक ईमेल आईडी को बना लेना है अपने नाम से।
इसके बाद फिर आपको अपनी ईमेल को ओपन करना है और उसके बाद फिर यहाँ पर आप जो है help at the rate U I D I dot G O V dot in पर आपको एक मेल करना होगा। मेल कैसे करेंगे इसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। आपको सब्जेक्ट में लिखना है Aadhaar card D O B limit cross problem will updating Aadhaar card, ठीक है, ये आपको जो है सब्जेक्ट में लिख लेना है। इसके बाद फिर आप जो है इस प्रकार से जो मैसेज आपको दिख रहा है टू से लेकर और यहाँ तक, इसको आप कॉपी कर लेंगे पूरा और वहाँ पर जाके आपको पेस्ट कर लेना है। पेस्ट कर लेने के बाद अब यहाँ पर आपको डेट में जिस तारीख को आप जो है मेल करने वाले हैं वो तारीख आप यहाँ डालेंगे, डॉट डॉट को आप यहाँ से रिमूव करेंगे और यहाँ पर डेट डाल देंगे। यहाँ पर आपको जो नाम दिखाई दे रहा है यहाँ पर नाम को हटाकर आपको अपना नाम डाल देना है और यहाँ पर परमानेंट रेजिडेंस में आपको अपना फुल आधार का जो एड्रेस है वो एड्रेस आप डाल देंगे। डाल देने के बाद अब यहाँ पर आप नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको चारों डॉक्यूमेंट्स का जो लिस्ट है वो देखने को मिल जाता है। इसके बाद करना क्या है, आपको इस प्रकार से आपको मेल में जो है लिखना है नेम इन आधार, उसके सामने आपको डैश लगाकर और जैसा आपके आधार में नाम है वो डाल देंगे। आपकी आधार संख्या लिखेंगे, उसके सामने आपको आधार नंबर डाल देना है। ठीक ऐसे ही आपको अपना जो है जो आपके आधार में डीओबी मेंशन है वो आप उसके सामने डीओबी मेंशन करेंगे और आपको अपने आधार में जो डीओबी रिक्वायर्ड है उस डीओबी को आप उसके सामने लिखेंगे, जिस प्रकार से लिखा है ऐसे ही आपको लिखना है। ज़रूरी नहीं जैसे कॉलम बना ऐसा कॉलम आपको बनाने की आवश्यकता नहीं है, बस आपको इस प्रकार से लिखना है। डैश पे डैश क्लिक करके आप इस प्रकार से लिख देंगे। ठीक इसी प्रकार से फिर आपको जो एनरोलमेंट स्लिप मिली हुई है उसमें आपको चौदह अंकों का नंबर दिखाई देगा, उस एनरोलमेंट नंबर को आपको इस प्रकार से लिखना है। ठीक वैसे ही फिर आपको जो उसका टाइम डेट है वो भी इस प्रकार से जैसा कि है ऐसे ऐसे कॉपी कर लेना है आपको और उसके सामने पेस्ट करके सामने डेट के सामने डेट लिखना है, टाइम के सामने टाइम लिख देना है, ऐसे लिख देना है। इसके बाद फिर आपको नीचे thanks and regard और फिर नेम के सामने आपको अपना नाम लिखना है। नाम लिखने के बाद अब आपको एक काम और करना है, जैसा कि यहाँ बताया गया है, ध्यान दें मेल के साथ आपको ओरिजिनल जन्म प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी, स्वघोषणा फॉर्म, aadhar card की कॉपी और केंद्र के साथ जन्मतिथि अपडेट की एनरोलमेंट स्लिप, चारों डॉक्यूमेंट को आपको अटैच करके पीडीएफ में आपको मेल करना है। तो नाम जब आप लिख देंगे, नाम लिखने के बाद फिर आपको पता है वहाँ पे अटैच का ऑप्शन आता है, आप अटैच पर क्लिक करके सबसे पहले आपको अपना एनरोलमेंट स्लिप लगानी है, फिर ओरिजिनल बर्थ सर्टिफिकेट, स्वप्रमाणित घोषणा पत्र और फिर आधार। एक एक पीडीएफ इस प्रकार से चारों पीडीएफ आप अपलोड करेंगे। अपलोड कर देने के बाद फिर आपका काम कंप्लीट है। अब आपको सेंड मेल पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सेंड मेल पे क्लिक करेंगे, इसके बाद 24 घंटे में ही आपको यूआईडीएआई के द्वारा रिप्लाई आ जाएगा आपके ईमेल पर और आपको जो है लगभग 24 घंटे से लेकर 7 दिन तक वेट करना है, जिसके अंदर ही आप सभी का आधार में जो DOB limit cross है उसको प्रॉपर तरीके से फिक्स कर दिया जाएगा। कई बार जो है पंद्रह दिन भी लग सकता है, ये आधार के सर्वर पे डिपेंड करता है, तो आपको थोड़ा सा वेट भी कर लेना है। आपको इसकी अपडेट जो है पल पल आपके ईमेल पर मिलती रहेगी। तो इस प्रकार से आप सभी बहुत ही आसानी से अपने आधार में DOB limit cross को करवा सकते हैं। तो आप सभी जो है इस पोस्ट को ज़रूर सेव करके रखें, या पोस्ट आपके काफ़ी ज़्यादा काम आने वाला है। इसका लिंक आपको हमारे वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप लोग वहां से ज़रूर इसको क्लिक करके देखें, पढ़ें और इसके बाद इसको फॉलो करें। हंड्रेड परसेंट आपका जो DOB limit cross है वह फिक्स कर दिया जाएगा। उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। और अगर आपके मन में कोई भी कन्फ्यूजन या डाउट है तो आप सभी हमें वीडियो के माध्यम से comment बॉक्स में comment करके पूछ सकते हैं, या हमारे द्वारा आपको DOB limit cross करवाना है सही तो फिर आप सीधा हमें भी comment कर सकते हैं। चलिए फिर मिलते हैं आपको नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय।